जय गुरु जी संगत जी। गुरु जी कहते हैं, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे घर में हूँ तो अपना घमंड और अपना दिखाना छोड़ दो। मेरा सत्संग कितनी धूमधाम से किया है, लंगर प्रसाद के अंदर मैंने क्या-क्या नहीं करा, यह दिखाना बंद करो। मेरे और मेरे परिवार की ड्रेस कितनी अच्छी थी, इसको भी दिखाना बंद करो। मेरा घर कितना आलीशान है और कितना बड़ा है, यह सब भी दिखाना बंद करो। क्योंकि प्यारी संगत जी, मैं तो dugri पिंड से जुड़ा हूँ, एक छोटे से परिवार से जुड़ा हूँ, एक छोटा व्यक्ति हूँ, जिस पिंड में तो साइकिल भी नहीं होती थी। मेरी माँ तो एक वक्त का खाना बनाने के बाद दूसरे वक्त के खाने के लिए अंगीठी के ऊपर कोयले पर मिट्टी डाल देती थी। इसीलिए प्यारी संगत जी, आप सभी से प्रार्थना है कि कृपया करके दिखावा ना किया करें। मुझसे मांगने आ रहे हो या मुझे दिखावा करने के लिए आ रहे हो, कृपया करके दिखावे का प्रदर्शन ना करें। गुरुजी साधारण हैं, इसीलिए आपको गुरुजी ने जो भी दिया है उसे संभाल के रखें और कृपया करके दिखावा ना किया करें। सत्संग में जय गुरुजी। गुरुजी का हर पल शुक्राना। जय गुरुजी संगत जी। संगत जी, मैं बहुत बीमार रहती थी, हर टाइम मेडिसिन खाते रहना और हर दो दिन बाद हॉस्पिटल में एडमिट होना।
क्योंकि मुझे एस्थमा, हाई बीपी ये सब था। हर महीने हॉस्पिटल में एडमिट हो जाना। बहुत परेशान रहती थी अपनी बीमारी से। मन में एक डर बैठ गया था। मैं कहीं भी नहीं जाती थी, बस सारा दिन घर पर ही रहना और मेडिसिन खाना, बहुत ज़्यादा इनहेलर और नेबुलाइज़र लेना। ज़िंदगी जैसे धीरे धीरे ख़त्म हो रही थी। मुझे guruji के बारे में पता चला, मैं बिल्कुल भी चल नहीं सकती थी, ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो जाती थी। मैं bade mandir गई, guruji का जल प्रसाद लिया और guruji के दर्शन किए और पता नहीं कैसे मैं ठीक होती चली गई कि आज मैं guruji के bade mandir जाती हूँ और satsang में भी जाती हूँ। लाइन में लगना, दूर तक चलना, फिर भी थकना नहीं, कोई थकान नहीं, ना सांस फूलता है। मैं बिल्कुल ठीक हो गई। हॉस्पिटल में एडमिट तो दूर की बात है, डॉक्टर की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। मैं बस guruji का शुक्राना करती हूँ। आपने इस बेटी को ब्लेस किया है और अब मैं ठीक हूँ। ऐसे हैं हमारे guruji. सबकी झोलियां खुशियों से भर दो। सभी संगत को ब्लेस करो guruji. धन धन guruji, हर वेले शुक्राना guruji. गुरु प्यारी साध संगत जी को जय guruji. संगत जी, कलयुग में तीन तरह से बारिश होने वाली है। एक कैंसर की, एक डिप्रेशन की और एक डाइवोर्स की। इन सबसे बचने का एक ही तरीका है, गुरु जी का मंत्र जाप सभी से बचने का एक ही उत्तम उपाय है। सभी संगत प्रतिदिन अपनी इच्छा अनुसार सुबह और शाम जबरदस्ती नहीं है। जब आपके अंदर से आपका मन करे कि गुरु जी का मंत्र जाप करना है तो ही इसे करें। जबरदस्ती का नियम अपने पर लागू ना करें और अपने कष्टों से छुटकारा पाएं। जिस प्रकार एक मोमबत्ती को बुझाने के लिए सिर्फ एक हवा की ही फूंक जरूरत होती है, ठीक इसी प्रकार गुरु जी के साथ अपने कनेक्शन को जोड़ने के लिए मन के कुछ पलों की जरूरत होती है। जिस घड़ी जिस पल हमारा कनेक्शन गुरु जी से डायरेक्ट जुड़ जाएगा, उसी पल हमें अपने सभी कष्टों से छुटकारा पा लेंगे। जय गुरु जी। गुरु जी का हर पल शुक्राना। जय गुरु जी संगत जी। एक बार एक अंकल गुरु जी को कहते हैं, गुरु जी आप मेरी किडनी स्टोन की प्रॉब्लम को क्यों नहीं ठीक करते? इसको 10-15 साल हो गए हैं और मुझे उसकी वजह से मुझे बहुत दर्द होता है। और वो अंकल कहते हैं, गुरु जी कृपा करो। गुरु जी उनको हमेशा यही कहते, दिल्ली जाकर करूंगा। आपको ये क्या कह रही है, मतलब आपको स्टोन क्या कह रहा है? तो वो अंकल ने कहा, गुरु जी बहुत दर्द होता है, पेन किलर भी ली है, पर वो अब काम नहीं करती। और सही समय में guruji एक संगत आंटी के सपने में आए और उनको कहा, इन अंकल को कह देना कि मैं उनके कर्म काट रहा हूँ। वक्त आने पर वो भूल जाएंगे कि कभी उनके साथ कुछ हुआ भी था। और वो अंकल कहते हैं, मैं दिन और रात guruji के साथ ही रहता था। वो guruji के बहुत ही करीबी सेवादार हैं और वो कहते हैं, लोगों का भला एक मिनट में guruji कर देते हैं, लेकिन मैं तो उनके साथ दिन रात रहता हूँ। और उन्होंने कहा, guruji अगर आप चाहते हैं कि मैं जल्दी से ठीक हो जाऊं तो मुझे कुछ ही सेकंड में ठीक कर दो। जय guruji. guruji का हर पल शुक्राना।